अच्छी बात है जोग संजोग है यह सब समय समय से होला सब कुछ जीवन भा बहुत ही अच्छा है भामारे तब से धिर सब सुकम ना भा तो नमस्कार प्रणाव मेरा नाम है रविशंगर सिंग और आप देख रहे हैं रविशंगर ब्लोक और आज हमारे साथ जो सक्स जुड़े हुए हैं बागे कोई परिचय का मोहताज नहीं है जिहां भोजपूरी के सूपर स्टार सिंगर दीपक दिल्दार जी हम चाहेंगे कि दीपक दिल्दार जी के आवाज में एक छोटा सा कुछ गुनबुना दिया जाए अभी होली के महोल चलता और होली के सुटिंग पे भी आप सवाइल वनी तो स्वागत बाव भी गाना गोले बेन दीपक दिल्दार ओफिसियल पे है मरद हपेंटर रंगेला से महोली को हते या चुटि के जागा को जाए कने इंसर हूह मरद तो हर पेंटर हूई रंग अतरो जो सेंट और हो वाह वाह क्या गाना इनका रहता है एक टैम जब च्छाय रहे थे हनुमान जी का आपका गाना वज़ा था इतना जवड़दस्त हम लोग सुने थे इतना मसहूर वो सौंग था हर एक मूड का मैं गाना गाया हूँ अब हर एक चीज़ गायी ले प्रयास करी ले आप सबके सुरुतारुपी गार जीयन के असिरवाद आप सबके प्यार बाग तो ये जो गाना अभी होली का सुट हो रहा है ये गाना कौन से चैनल पे देखने को मिलेगा और कब तक मिलेगा अभी चैनल पे आ रहा है और जल्दी आएगा अभी इस गाने को गुल गा भी नहीं सकता हो नहीं सुटिंग हो रहा है तो कोई बात नहीं अब आप सभी को देखने सुनने को मिलेगा जल्दी भोजपूरी इंडरेश्टी में आए दिन कुछ न कुछ होता रहता है दिपक दिल्दार जी अभी बहुत अच्छा खुसी का महाल भोजपूरी इंडरेश्टी में चला है कि भोजपूरी के पावस्टार पवन सिंग और जोती सिंग एक हुए है इस पर क्या कुछ कहना चाहते हैं अच्छी बात है जोग संजोग है समय समय से होला सब कुछ जीवन भा बहुत ही अच्छा भा हमारे तब से धिर सब सुकबना भा इस पर कुछ लोग टीपनिया कर रहे है कि कि इलेक्षन का महौल है इस वजए से पावन सिंग इस तरीके का काम कर रहे हैं वो मुझे नहीं पता है जो परजेंट दिख रहा है वो मैं जानता हूं अच्छा इस पर ज्यादा कुछ है मेरे को मतलब नहीं है इस पर क्या मेरे बारे में पूछी है जी बिल्कुल मैं यह जानना चाहता हूं दिपक दिल लाड़ जी कि आप भोजपूरी इंडेस्टी में शुरुआत कब किये थे क्योंकि काफी दिन से हम लोग हम लोग काफी दिन से सुन रहे हैं लेकिन कोई ऐसा जो गाना आपका वाइरल हुआ था पहली बार बार बरस करने तो अपसे हम गाई ले इस सब बहुत लंबा बा कहानी के फिरा मत पुरा चटक बात बतिया वह जोन अभी के डिट में प्रजेंट वाकरा बारे में का डिपली जो अब धेर लागी दूए घंटा लागी बता मैं नहीं तो एक जो अब देखो गाना के सुरुबात भाई जी बचपने से रहल जुनून और आज भी हमेशा वही मूड में हमरा हीट फोलफ से मतल बच्पूरी इंडर्श्टी के आप ही एक ऐसे कलाकार हैं जो प्रफालतू को चीज कहा जाता है उसमें आप नहीं पड़ते हैं का मतलब है उसको टाइम हो पड़ेगा ना अब तो अपने सुचने में टाइम नहीं है भाई मैं क्या करूं गाने के बारे में सुचता हूं ग आने वाले समय में भोजपूरी के में कौन सा कोई फिलम उलम का कोई तयारी बहुत फिलम है मेरा अभी तो ड्रामेबाज दमात उरीज है और सब पिक्चर हैं लेकि पिक्चर के और से थोड़ा सा कम आदमे मूव कर गया है काईसे की पिक्चर में वो मज़ा नहीं है जो होन सवाल का जवाब आपको देना है दिपक जी बहुत बार मैं आपसे मिला हूँ खैर आपको ध्यान है कि नहीं है लेकिन जीतना भार मिला हूँ आपका मैं इंटर्वियो किया हूँ लेकिन कुछ ऐसे कलाकार हो जाते हैं मतलब उनको क्या ऐसा हो जाता है जो मिलने से भी मना कर देते हैं वो लोग जाने हम अपना जानते हैं हमको अपने से मतलब है या मतलब यूटूबर को या कुछ मीड धर रहा हूं, बटो उनेंगे वह अपने आप समय दिलदार सदा बहार है, यही तो भूजपुरी का पियार है, हमको कोई मतलब नहीं, हम जैसन कोहड़ा चानी पहुशन भूईयां, हमरे के जावना भेश में प्योजबा उही में मीली ले, हमरे कोने पर के ना पर लेला, इस दुनिया देखाता दे देख लेला बास्तों, आज तो पूरबको गाह देता रहा है, डाल देता रहा है, लेकिन वह समय के अतना टौफर है, जो मेरे ओडियो, ओडियो कैसा रील अप्टाता रहा है, वह बरन हमने को गहरी से लाड़ा ही लोड़ता नहीं, तो फोर्ग भाह हम तब भूजाईबे नकला, अब कोन इसन साल होगा जी दिपक दिलदार के गाना ना बज़े जी, तू बताओ भाई, अब हमरा चाहे वाला सुरुतारूपी गार्जियन का सिर्वाद बाद, जो जो रहला है, और एक साल दू गाना बजना है, मासरो सती किरपा है, माई था वेली का सिर्वाद है, मेरे चाहने वालों का प्रेम है, दिन है, दिपक दिलदार जय जय है, इसी को कहते हैं, दिपक दिलदार, दिलदार, जो भाकई में एक दिपक दिलदार जो है, बाकई में दिपक दिलदार जी है, अब जाते जाते हमारे ओडियोंस को कुछ कहना चाह बावाद क्या बात है अभी कमेडी गाना चलते तो ओफिसियल प्याइल बाव और यह गोरी गाना आवता है कि माल हमर होली में रूस गोई अभी आने वाल है माल होली में रूस गोई रंग पिछकारी के चूस गोई धीपक दिलदार जी का तो घर कहना ही नहीं है भाई जब न नया अपडेट जाने खाती भाई से जूड़ रही है तो आज का वीडियो को कैसा लगा हो और हमारे चट पटे झालते जो धीपक दिलदार जी का बाते आप लोग कैसा लगा हो वो लोग कमेंड केंडिया के गाने को सुदिन गैरा पियार और असीरबात दिजिये और हमारे अभी चैनल पे नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा वीडियो अच्छा लगो वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंट जरूर कर दीजेगा तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत